कि हें गाइज सब्सक्राइब एंप्रेश दबेल आइगन तुने फार्मी से वीडियो एगें हे गाइज वेलकम बैक टू मैं चैनल एश्टर ग्यान आज हम डिसकस करेंगे द बॉर्डर दिस्पूट ब्यूटिन इंडिया नेपाल नेपाल का एक न्यू मैप लॉंच हो गया कि यह सब डिस्पूट क्यों हो रहा है यह बॉर्डर डिस्पूट किसलिए हो रहा है तो मैं आपको आज इस में बताने वाली हूँ ठीके तो यह देखिए यह नया मैप जो है नेपाल का यहाँ पर दिखा रहा है कि जो लिपूलेग है यह बाउंडरी से बहुत ही किया है government of Nepal's position on boundary issues to ambassador of India to Nepal ठीक है तो यहाँ पर उन्होंने convey किया है regarding the border issues तो क्या है यह किस बारे में यह बोल रहा है और news में क्या चल रहा है let's see तो news में है recently released political map of India after bifurcation of the state Jammu and Kashmir into the union territories of Jammu and Kashmir Kalapani territory become the born of contention तो जो Kalapani area है जो कि the border है between India and Nepal तो इसको एक अभी इसी एक enemy का reason बन गया है between India and Nepal तेखिए इंडिया नेपाल का एक historical friendship है बहुत पहले से है क्योंकि इंडिया नेपाल का जो culture है और जो interest है हमें शाहे से ही same रहा है ठीक है तो उनका जो यह free का जो relation है जो कि आना जाना है तो यह without any pass लगता है तो यह उदाओ इंडिया का बहुत मदद करते हैं तो इंडिया भी नेपाली नेपाली को बहुत मदद करते हैं तो यह देखिया है तो यह देखिया है राजना सिंग जी ने एक ट्वीट किया था यह 8 में का ट्वीट है तो यह देखिया है यह इंडिया है और इंडिया के हम लोग अगर जूम करते हैं तो यह है कैलास मांसरोबर ठीक है तो यहाँ पर हम लोग को जाने के लिए पहले हमें क्या करना परता था बहुत ही लॉट लेना परता था लेकिन अब लीपूलेक पास से क्या हुआ है कि हम लोग शॉर्ट कर से जा सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं यह जो है यह है लीपूलेक पास ठीक है इसमें उत्तरा खर से जो जाते हैं तो यह है लीपूलेक पास तो in the latest political map India retreated its claims on the reason that Nepal considers its own territory of Darachula district तो Darachula district जो इंडिया ने क्लेम किया कि इंडियान टेरिटरी में गिरता है और नेपाल ने क्लेम किया कि वो नेपाल टेरिटरी में गिरता है according to India historical Kalapani region form part of the state of Uttarakhand तो इंडिया के हिसाब से जो Kalapani area वो उतराखन की region में गिरता है लेकिन नेपाल की हिसाब से वो नेपाली territory में गिरता है तो बैग्राउंड जान लेते हैं regarding the Kalapani, Kalapani is a valley that is administered by India as a part of the पितोरगार district of Uttarakhand तो पितोरगार district उतराखन का है, it is situated on Kalas-Mansarovar route, Kalas-Mansarovar route में ही ये गिरता है काली रिभार इन Kalapani region demarkates the border between India and Nepal जो काली रिभार है वो इंडिया और नेपाल का boundary create करता है कालापानी के कुछ historical aspects जान लेते हैं इन 1816 East India Company Nepal signed a Treaty of Sagali तो ये दिखी इस मैप में ये disputed area को दिखाया गया है यह कली रिवर कहा से पास हो रहा है ये नेपल में नेपल में नेपाल और इंडिया का जो बान्डरी है वो क्रिएट कर रहा है और लिपू लेग TOP 125 और इसमें से क्या होता यह है जल्दी से आप लिपू लेगब्ऊ के हिसाब से आप जल्दी केलास मांसर भार पहुष सकते हैं इंडिया क्लेम्स आद रिभर बिगेंस इन कलापनी एज इस वेर अलिस ट्रीबूटरी मर्च बट निपार क्लेम्स दे रिभर बिगेंस फॉम लिपूलेग पास ऑरिजिन आफ इस ट्रीबूटरी तो नेपाल क्ले इस ट्रीबूटरी मेंस आफ्टरी तो यह जो टीन एरिया है यह एक ट्राइंगल फर्म करता है ठीक है यह एक ट्राइंगल फर्म करता है उसे triangle से हिसाब से यह dispute चल रहा है निपल कर रहा है और यही एक dispute कर तो यह माना गए कि एक tri junction निपल है चल ग्रेटिं के लिए ट्रेडिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदे मनत है और इसलिए यह एक बॉनों कॉंटेंशन क्रियेट किया गया है तो अब देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टन्स ऑफ कलापानी यह एक 35 स्कॉर किलोमेटर रिजन है विच प्लेजिक रूल इन टाग उफ वार 62 से अभी तक इंडो-Tibetan border police से इसको देख भाल करते हैं ठीक है मैंने पहले ही आपको कहा था कि इंडिया और नेपाल का एक फ्रेमिल रिलेशन है जितना भी आपका जो डिस्पूत है बॉर्डर इस्पूत फिर भी यह एक फ्रेमिल रिलेशन शेयर करते हैं विद नेपाल तो despite this India still enjoys great leverage with India. India is Nepal's largest trading partner and two countries are culturally intertwined. In the past India has played a very considerable role in maintaining stability and development in Nepal. तो नेपाल की development में जो इंडिया का हाथ है वो बहुत ही बड़ा है. At the same time जो इंडिया का जो डिवलप्मेंट है उसमें भी नेपाल का बहुत बड़ा हाथ है. देखिए मैंने आपको पहले कहा गोर्खा रिजिमेंट प्लेशन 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 रोल. तो दोनों ही एक द people है जो permitted किया गया है ये बहुत ज़्यादा फायदे मनत है. Therefore, stable and friendly relation with Nepal is one of the prerequisites which India can't afford to overlook. तो इंडियन कॉर्मेंट को ये देखना होगा कि ये सब छोटे मोटे जो map से जो ये reason के लिए जो dispute चल रहे है इसे जल्दी solve करें ताकि जो हमारा जो अच्छा relation है वो खड़ाब ना हो. तो लास्ट में मैं आपको ये कहना चाहते हूँ कि आपको क्या लगता है कि ये map जो inaugurate किया गया है ये क्या अच्छा है और जो ये अभी जो महामारी चल रहा है corner virus का तो इस corner virus में जो recently जो link road बनाया गया है क्या ये सही था क्या ये strip सही था तो मेरे हिसाब से ये सही था ले लेकिन फिर भी जो details है वो अच्छे तरह से दिखाना चाहिए था मुझे लगता है कि ये जो map है वो सिर्फ वो जो bifurcated area है Jammu and Kashmir है उसी के लिए ये दिखाया गया है there is no such intention to depict the India-Nepal boundary थीक है तो differences जल्दी से जल्दी solve वही हम कामना करते है तो अगर आपको मेरे ये video पस आपको मेरे तो प्लीज लाक शेर और सब्सक्राइब की जियू वित यूर फ्रेंस थैंक यू